नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RK TRADING। दोस्तों तारीख है 21 जनवरी 2021 और यहाँ पे 22 जनवरी 2021 के लिए यानी कि फ्राइडे के लिए, शुक्रवार के लिए दोस्तों निफ्टी के फार्मा और निफ्टी के IT stock के एनालिसिस करेंगे। देखेंगे कौन सा फार्मा स्टॉक और कौन सा IT stock किस लेवल पे खड़ा है, कहाँ सपोर्ट ले रहा है, कहाँ रेजिस्टेंस ले रहा है और आगे क्या लेवल बन सकता है। वीडियो और एनालिसिस पसंद आए लाइक और फीडबैक जरूर दीजिए। साथ ही लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए। आज अगर बात करें हैवल्स ने तो आज कमाल का मूवमेंट किया हैवल्स ने। आप हम लोग जब हैवी वेट स्टॉक के एनालिसिस करेंगे तो वहाँ पे हैवल्स को भी देखेंगे। फिलहाल अजंता फार्मा से फार्मा स्टॉक्स की शुरुआत करता हूँ। 1800 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, जैसा कि कल भी बात हो रही थी कि 1800 के ऊपर जब तक नहीं निकले नया पोजीशन मत बनाइएगा। 1800 के ऊपर निकलने के बाद 1850 का नीचे मैंने ये भी कहा था कि 1760 के नीचे निकलने पर सेल का पोजीशन बनाया जा सकता है 1700 के टारगेट के लिए। हालांकि 1725 और 1700 के टारगेट के लिए कहा था, 1740 तक का 35 तक का लो इसने लगाया। कल अगर ये 1730 को ब्रेक करेगा तो 1700 का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है उस सपोर्ट पे आने की कोशिश करेगा अजंता फार्मा। औरो फार्मा की बात कर ले तो ये भी बिल्कुल देखिए अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर 3% की गिरावट रही आज, जहां से ओपन हुआ वहीं से डाउन आया है और 3% का गिरावट दिखा रहा है। कल सेल करेंगे तो 895 के नीचे सेल कर सकते हैं, टारगेट कम से कम 890, 885 का मिलेगा इंट्राडे में। ऊपर के लेवल में अगर ये 915 को ब्रेक करता है, 910 को ब्रेक करता है तो एक बार बाय साइड जाने की कोशिश करेंगे 920 से 25 के टारगेट के लिए। बायोकॉन सारे फार्मा सेक्टर आज लगभग लगभग डाउन साइड में ही है। 450 इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है दोस्तों बायोकॉन का। 450 के ऊपर निकलने के बाद ही 460-70 का टारगेट मिलेगा। 440 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जहां से इसने बाउंस किया है आज, तो 440 के नीचे अगर ये निकलता है बायोकॉन तो सेल साइड भी हो जाएगा और टारगेट हमारा फिर 435 से लेकर 430 तक का इंट्राडे में बनेगा। Cadila health care, Cadila health care की बात कर ले, कैडला देखिए अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट को ब्रेक कर चुका है नीचे की साइड में, थोड़ा सा कमजोर है चार्ट पे और 460 के नीचे निकलने के बाद सेल का पोजीशन बनेगा, टारगेट 450 से 55 तक का। तो जैसा कि कहा अभी तक कि मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को भी मिल सकती है, उसमें कोई टेंशन नहीं लेना है, वो पार्ट है, वो सही हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन नहीं है, तो उसी सब का ये हिस्सा है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डिवीज लैब की बात कर ले, डिवीज लैब ऊपर एक रेजिस्टेंस ले रहा है 3670 रुपये का, अगर उसको ब्रेक करता है 3670, 3680, 3800 तक के टारगेट की तरफ जाने की कोशिश करेगा डिवीज लैब।
नीचे अगर ये 3580 ब्रेक करता है सेल करेंगे 3500 के टारगेट के लिए। सिप्ला 840 के ऊपर जब तक नहीं निकले कोई भी पोजीशन नहीं बनाएंगे, 840 के बाद 860 का टारगेट बनेगा। डॉक्टर रेड्डी देखिए 5000 के ऊपर जब तक ये टिका रहेगा उसमें कोई टेंशन नहीं लेना है, 5000 के ऊपर हमेशा पॉजिटिव रहेगा, 5000 के नीचे ये निगेटिव होगा। तो 5000 के ऊपर है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। हाँ, 5000 के नीचे आने पर बिल्कुल सेल का व्यू बनेगा और हम लोग सेल करेंगे 4900 के टारगेट के लिए। ग्लेनमा फार्मा देखिए सेल साइड का एक्टिवेट हुआ था, टारगेट सारे डन किए थे, मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी दिया था। तो टेलीग्राम चैनल में कॉल प्राप्त करने के लिए लाइव मार्केट में आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। तो वहाँ पे मैंने ये कॉल दिए थे ग्लेनमा फार्मा के, अच्छा खासा चला नीचे के लेवल को। अगर ये कल वापस से ब्रेक करता है 494 के नीचे तो सेल करेंगे 485 के टारगेट के लिए। लुपिन 1100 का रेजिस्टेंस है, 1100 के ऊपर जाने के बाद 1125 से लेकर 1150 का नेक्स्ट टारगेट दिखा सकता है। स्टाइट फार्मा ये भी नीचे के लेवल ही एक्टिवेट किया, नीचे का ही टारगेट डन किया है, थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा कमजोर तो दिखा रहा है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 870 का, 870 के नीचे निकलने पर 860 का टारगेट इंट्राडे में मिलेगा। अप साइड में जाने के लिए 900 अब इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन चुका है इसका, तो 900 के ऊपर जाने के बाद ही इसमें बाय का पोजीशन बनाए और अदरवाइज उसको अवॉइड करके चले। स्ट्रैस फार्मा को दोस्तों जैसा कि कहा 860 की तरफ आने की कोशिश करेगा, 875 के नीचे सेल करने पे 900 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। सन फार्मा 580 के पास इंपॉर्टेंट सपोर्ट ले रहा है, 580 के बाद अगर ब्रेक करता है तो 570 तक का टारगेट इंट्राडे में दिखाएगा। ऊपर अगर ये 590 ब्रेक करता है, 595 ये सब ब्रेक करता है तो 600 से लेकर 610 तक का टारगेट इंट्राडे में भी आपको दिखा सकता है। पीईएल की बात कर लें, 1650 अब इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन बन चुका है। 1650 के ऊपर जब तक नहीं निकले कोई पोजीशन मत बनाइएगा। हाँ, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है जिसको कहते हैं कि डिमांड जोन, वहां पे आके ये भले ही खड़ा है और वो डिमांड जोन आ रहा है 1550 का। अगर ये 1550 के नीचे गिरता है तो 1500 का टारगेट दिखाएगा। टोरेंट फार्मा की बात कर ले, टोरेंट फार्मा अप साइड में 2800 का रेजिस्टेंस ले रहा है, 2800 के बाद 2900 तक का एक टारगेट दिखाने की कोशिश करेगा अप साइड में। नीचे अगर ये 2700 को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे 2600 के टारगेट के लिए। वोकट फार्मा 550 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, 550 के ऊपर निकलने के बाद 560 से लेकर 70 तक का टारगेट इंट्राडे में भी दिखा सकता है। तो दोस्तों ये था निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स पे मेरा अपना व्यू। IT stocks पे भी चलेंगे और जैसा कि कहा था कि मैं मेटल स्टॉक्स को भी ऐड करने वाला हूं, तो मेटल स्टॉक्स के भी एनालिसिस यहाँ पर हम लोग करेंगे। तो निफ्टी फार्मा, IT और मेटल, ये तीन स्टॉक्स आपको वीडियो मिलेंगे एक एक करके। पहले अभी मैं फार्मा दे रहा हूँ, साथ में IT, उसके बाद मेटल के स्टॉक्स की अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो वोकट फार्मा के बाद चलिए अब IT stocks को लगाता हूँ। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए। देखिए टीसीएस से स्टार्ट करता हूँ, ज़्यादा गिरावट नहीं रहा, लगभग लगभग एक परसेंट का रहा है। तैंतीस सौ का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है थ्री थ्री डबल जीरो। अगर ये थ्री थ्री डबल जीरो तैंतीस सौ को ऊपर ब्रेक करता है दोस्तों तो हम लोग बाय करेंगे चौंतीस सौ के टारगेट के लिए। लेकिन जैसा कि उम्मीद है आपको इसमें प्रॉफिट बुकिंग वो चलता रहेगा अभी फिलहाल।
विप्रो की बात कर लें दोस्तों तो विप्रो में भी रेजिस्टेंस हालांकि ले रहा है, आईटी और फार्मा दोनों में आप देख रहे हैं गिरावट। हालांकि गिरावट तो लगभग आपको सब में मिला होगा, पहले आप साइड के मूवमेंट दिखाया, दोनों ही साइड आज एक्सपायरी डे का मूवमेंट हुआ है, तो वो खैर उसके एनालिसिस करेंगे निफ्टी वाले वीडियो में, पहले हम लोग स्टॉक्स को देख लें। विप्रो बाय करेंगे चार सौ चौवन के ऊपर, पचपन के ऊपर, टारगेट चार सौ साठ से पाँच, चार सौ पैंसठ तक का इंट्राडे में मिल देगा। टेक महिंद्रा अगर एक हज़ार के नीचे निकल जाता है टेक महिंद्रा तो सेल के लेवल एक्टिवेट करेगा एक हज़ार नब्बे से लेके अस्सी तक के टारगेट के लिए। ऊपर जाने के लिए कम से कम एक हज़ार दस, एक हज़ार बीस को ऊपर ब्रेक करेगा, एक हज़ार बीस के ऊपर, तब एक हज़ार तीस से लेके चालीस तक का टारगेट इंट्राडे में मिल सकता है। टाटा इलेक्सी, मैंने कल क्या कहा था टाटा इलेक्सी में कि अगर ये गिरेगा भी तो दो सौ पॉइंट एक साथ गिरेगा, है ना। देखिए आज का हाई है अट्ठाईस सौ तीस का, लो लगाया है पच्चीस सौ उनचास, तीन सौ पॉइंट वहां से गिरा है ना, तो साढ़े सात परसेंट की गिरावट दिखाया इसने टाटा इलेक्सी ने, मतलब जबरदस्त तरीके का दिखाया। तो अभी थोड़ी सी इसमें प्रॉफिट बुकिंग और भी चलेगी मेरे ख्याल से। कल वापस से अगर ये पच्चीस सौ तीस को ब्रेक करता है, पच्चीस सौ पचास को भी अगर ब्रेक करता है तो पच्चीस सौ तीस के नीचे आ जाएगा, और पच्चीस सौ तीस के नीचे ब्रेक करने पर वो पच्चीस सौ तक का एक टारगेट दिखा सकता है टाटा इलेक्सी। अगर बाउंस आना होगा तो छब्बीस सौ बीस को ऊपर ब्रेक करेगा, तब फिर वापस सत्ताईस सौ का एक टारगेट दिखा सकता है। लेकिन मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि एक दिन और इसमें अभी गिरावट मिल सकती है। माइंट्री ऊपर के रेंज के से ही टकरा के नीचे आया है, अठारह सौ का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस अगर वो ब्रेक करेगा देन अठारह सौ पचास तक का टारगेट दिखाएगा। इन्फोसिस होल्ड कर रहा है, अपना इंपॉर्टेंट लेवल है तेरह सौ साठ रुपये का, अगर तेरह सौ साठ को ऊपर ब्रेक करेगा तो तेरह सौ पचासी से लेके चौदह सौ का नेक्स्ट टारगेट बनेगा। एच सी एल टेक एक हज़ार बीस का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, एक हज़ार बीस, एक हज़ार तीस अगर वो ब्रेक करेगा तो एक हज़ार पचास तक का नेक्स्ट टारगेट बनेगा। नीचे अगर ये नौ सौ अस्सी को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे दोस्तों नौ सौ साठ के टारगेट के लिए। जस्ट डायल, चलिए जस्ट डायल की बात कर ले। जस्ट डायल कल जितना ऊपर गया आज उतना ही मैनेज करके वापस आ गया, लेकिन जस्ट डायल को हम लोग इग्नोर करके बिल्कुल भी नहीं चल सकते। जस्ट डायल वापस से लिस्ट पे रहेगा, कल फ्राइडे के लिए भी, इंट्राडे के लिए भी जस्ट डायल को हम लोग नज़र पे रख के चलेंगे। ऊपर के साइड में अगर जस्ट डायल ब्रेक करता है छह सौ पचहत्तर को तो बाय साइड जाने की कोशिश होगा, टारगेट वापस से सात सौ तक का दे सकता है। एल टी आई ये भी गिरा तीन परसेंट, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से तीन परसेंट यानी लगभग लगभग समझे हाई इकतालीस सौ अस्सी का था, लो लगा दिया उनचालीस सौ साठ, तो दो ढाई सौ पॉइंट तो ये भी गिर ही गया। लेकिन इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तीन हज़ार नौ सौ पचास के नीचे निकलने पर सेल करेंगे, टारगेट तीन हज़ार नौ सौ से लेके तीन हज़ार सात सौ सत्तर तक के टारगेट नीचे दिखा सकता है। एम्फासिस देखिए सारा सपोर्ट ब्रेक करके नीचे आ रहा है, कोई बात नहीं, पंद्रह सौ नब्बे के नीचे कल दोबारा निकलेगा, दोबारा सेल होगा, टारगेट पंद्रह सौ पचास का मिल सकता है। एम्फासिस में ऊपर जाने के लिए कम से कम सोलह सौ बीस को ब्रेक करना होगा, देन टारगेट आपको सोलह सौ पचास से सोलह सौ सत्तर तक का दिखाएगा। तो दोस्तों ये था निफ्टी के फार्मा और आईटी पे मेरा अपना व्यू। और लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो निफ्टी फार्मा, निफ्टी आईटी, उसके बाद अब जरा हम लोग निफ्टी के मेटल स्टॉक्स को देख लेते हैं कि निफ्टी का मेटल स्टॉक्स में कौन सा स्टॉक किस लेवल पे खड़ा है।
लेकिन इस दो यहाँ पे IT में दो स्टॉक रह जाते हैं, बिरला सॉफ्ट और कोफोर्ज को, पहले उसको हम लोग तो दो स्टॉक दोस्तों यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ सबसे पहले, और वो को, कोफोर्ज है।
दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसमें मैं लाइव में कुछ कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ और आप जाके जाके ज्वाइन होकर देख सकते हैं कि वहाँ पे मेरा कॉल्स का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। तो यहाँ पे मैंने तीन तरीका बताया ज्वाइन होने का टेलीग्राम चैनल पे। पहला प्रोसेस है दोस्तों कि आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं। दूसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल कीजिए, उसके बाद उसे ओपन करिए। ओपन करने के बाद RKTRADING BGP को सर्च कीजिए अपने टेलीग्राम ऐप में, तो वहाँ पे मेरा चैनल मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। तीसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप मुझसे मेरे व्हाट्सअप नंबर पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मांग सकते हैं। मैंने यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर दे दिया है और यही मेरा कॉल का भी नंबर है, तो आप यहाँ भी मुझसे अपना व्हाट्सअप पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मांग सकते हैं। तो ज़रूर वहाँ पर ज्वाइन होइए, वहाँ लाइव में मैं कुछ कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ वहाँ पर भी।
और बिरला सॉफ्ट है। उसके बाद फिर हम लोग मेटल स्टॉक्स को भी देखेंगे। देखिए कोफोर्ज ने 2600 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, उसको ब्रेक कर दिया, ब्रेक करके नीचे क्लोज कर रहा था, खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है इसका 2500 के आसपास का, यानी कल अगर ये 2550 या 2540 को नीचे ब्रेक करता है तो एक बार 2500 के लेवल को भी दिखा सकता है अप साइड में, नीचे डाउन साइड में। इसके अलावा अगर बिरला सॉफ्ट की बात करें तो बिरला सॉफ्ट में भी प्रॉफिट बुकिंग अभी ये ठीक है, ये स्टॉक्स में कोई खराबी ऐसा है नहीं। 280 के ऊपर निकलने के बाद ये आपको 300 320 तक के टारगेट बिरला सॉफ्ट आते हुए नजर आएगा, तो अच्छा है लॉन्ग टर्म के लिए भी। अगर इन्वेस्टमेंट पर्पज से देखा जाए तो स्टॉक ठीक है, 73 से 280 हो गया, आप क्या चाहिए। लेकिन अगर आगे 3 से 5 साल का व्यू भी रखते हैं तो बिरला सॉफ्ट मेरे ख्याल से कि अच्छा रिजल्ट दे के जाएगा बिरला सॉफ्ट, तो नज़र बना के आप रख सकते हैं। फिलहाल हम लोग निफ्टी फार्मा, निफ्टी IT और मेट के बाद अब जरा मेटल स्टॉक्स को भी लगाएंगे और देखेंगे कौन सा मेटल स्टॉक्स कहाँ पे खड़ा है। देखिए ये निफ्टी के मेटल आ, मैंने खोल लिया है। सबसे पहले है APL Apollo tubes, 963 के आसपास का प्राइस चल रहा है, दो ढाई परसेंट की आज तेजी के साथ ट्रेड किया इस स्टॉक ने। मेरे ख्याल से APL Apollo पे आप नज़र बना के रखिए, आपको शॉर्ट टर्म टारगेट 1000 तक के आराम से APL Apollo में मिल सकते हैं। ये चीज़ें नज़र आ रहा है। अगर कल ऊपर की साइड में 970 72 को ब्रेक करता है तो 1000 1020 के टारगेट APL Apollo tubes आपको दिखा सकता है। कोल इंडिया की बात कर लें, कोल इंडिया इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 135 का। अगर 135 के नीचे कोल इंडिया ब्रेक करता है देन हम लोग सेल साइड में जाएंगे 130 के टारगेट के लिए। 140 के ऊपर निकलता है तो 145 के टारगेट के लिए बाय का पोजीशन बनाया जा सकता है। हिंडाल्को सेम, अभी देखिए जो आज मार्केट में, हालांकि ये इंडेक्स भी देखा जाए तो 75 पॉइंट आज डाउनफॉल में ही रहा, 75 पॉइंट, तो उसके साथ सारे स्टॉक्स भी उसके नीचे ही। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 240 का हिंडाल्को में, 240 के नीचे जाने पर ही कमजोर होगा। अगर अदरवाइज ऊपर अगर ये 255-56 ब्रेक करता है तो फिर चेंज हो जाएगा ट्रेंड और 270 तक का ऊपर के टारगेट दिखाएगा।
हिंद हिंदुस्तान कॉपर है ना, हिंदी कॉपर की बात कर ले, हिंद कॉपर ऊपर के लेवल पे 64 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ले रहा है। 64 के ऊपर निकलने के बाद 68 का एक टारगेट दिखाएगा। नीचे अगर 58 को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे 56 के टारगेट के लिए। दोस्तों ये इंडेक्स, ये सारे स्टॉक्स मेटल के मैंने ऐड कर दिए हैं, तो आप मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा कि इससे आपको ये मैंने सही किया, गलत किया, या आप लोग को और फ़ायदा क्या पहुँचा सकता हूँ मैं अपने इस चैनल के थ्रू। आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए और क्या चीज़ मुझे इसमें ऐड करना है। बाकी निफ्टी का जो हैवी वेट स्टॉक है, अलग अलग स्टॉक, 50 अलग स्टॉक अलग अलग सेक्टर, वो मैं बाजार हाट न्यूज़ पे करता हूँ। साथ ही Nifty index analysis, bank Nifty index analysis की भी वीडियो मैं बाजार हाट पे पोस्ट करता हूँ, वहाँ भी आप देख सकते हैं। 3 स्टॉक इंट्राडे के लिए देता हूँ, इस चैनल पे 6 स्टॉक इंट्राडे के लिए देता हूँ। ये सारी चीज़ें आपको मिलती रहती है। मेरे ख्याल से काफ़ी हो जाता है, लेकिन फिर भी अगर कुछ और भी चीज़ें चाहिए होती है, कुछ ऐसी चीज़ें, हाँ फायर से रिलेटेड जितने वीडियो वो सारे ट्रेडिंग टर्मिनल वाले प्लेलिस्ट में मेरा रखा हुआ, आप वहाँ पर जाके भी चेक कर सकते हैं फायर्स के बारे में। तो हिंदुस्तान कॉपर को आपको बता दिया मैंने। हिंद जिंक को देख लेते हैं। हिंद जिंक पे पोजीशन अभी देखिए जहां से ये बाउंस किया लगभग 270 का एक सपोर्ट बन चुका है, टू सेवेंटी, टू सिक्सटी सेवन, ये इसके नीचे नहीं आना चाहिए। अगर इसके नीचे गिर जाता है, 264 के नीचे आ जाता है, ये कमजोर हो जाएगा, 260 से फिर 255 तक का टारगेट दिखाएगा। ऊपर जाने के लिए 300 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस, अगर 300 को ब्रेक करेगा देन वो 320 का टारगेट दिखाएगा हिंदुस्तान जिंक। जेएसडब्ल्यू स्टील की बात कर ले, जेएसडब्ल्यू स्टील में 410 को ब्रेक करने के बाद 420 का नेक्स्ट टारगेट बनेगा Hindustan zinc, sorry JSW steel. JSW steel के बाद जिंदल स्टील को देख लें, देखिए इंपॉर्टेंट जोन पे खड़ा है 310 का, काफ़ी अच्छा जोन है इसका 310। अब देखेंगे तो यहाँ से इसने 295 के पास एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है ऊपर में, और उस ब्रेकआउट को बहुत अच्छे तरीके से ये होल्ड भी कर रहा है। तो जिंदल स्टील पे भी आप नज़र रखिए, अगर ये ऊपर 300 ब्रेक करते, 300 ऑलरेडी है, 310, 310 को अगर ये जिंदल स्टील दोबारा से ब्रेक करता है, मैंने पर्सनल कॉल भी दिए थे टेलीग्राम चैनल पे जिंदल स्टील का, और वो टारगेट भी जिंदल स्टील के हो गए हैं डन। लेकिन फिर से अगर ये 310 को ब्रेक करता है, 320 तक और 330 तक का टारगेट दिखा सकता है। मोइल की बात कर लें, मोइल 147 के ऊपर निकलने के बाद 155 तक के एक टारगेट दिखा सकता है आपको। मिधानी यानी कि मिश्र धातु निगम लिमिटेड स्टॉक्स अच्छा है, माने अगर लॉन्ग टर्म रखते हैं, सरकारी स्टॉक है उसमें तो कोई खराबी है नहीं, मिश्र धातु निगम सरकारी स्टॉक है ना, हाँ वही है। तो इसने एक ट्रेंड लाइन को हालांकि ब्रेक किया तो थोड़ा सा निगेटिव आप देख सकते हैं चांसेस, तो अभी पोजीशन मत बनाना है, 200 के ऊपर जब निकले तभी पोजीशन बनाइए 210 के टारगेट के लिए। एनएमडीसी को लेके चलते हैं, एनएमडीसी में इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 115 का, अगर वो ब्रेक कर जाता है तो 110 तक का नेक्स्ट टारगेट आपको सेल साइड में एनएमडीसी दिखा सकता है। 120 के ऊपर जाने के बाद 125 का टारगेट। नेशनल एल्युमिनियम, तो नेशनल यानी कि नालको बोलते हैं ना इसको, हाँ, ऊपर के लेवल पे जब तक 50 को ब्रेक नहीं करे तब तक नया पोजीशन क्रिएट मत करिएगा। 50 के ऊपर निकलने के बाद नालको आपको एक अच्छे मूवमेंट दिखाएगा जो 55 तक जाने की कोशिश कर सकता है नालको, तो नज़र रखिएगा नालको यानी नेशनल एल्युमिनियम पर।
रत्ना मनी पे देख लें, पंद्रह सौ बिरानवे रुपये का स्टॉक है, तो स्टॉक काफ़ी बड़ा प्राइस का है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मूवमेंट भी वैसे ही करता है। और ज़बरदस्त तरीके से आप देखेंगे तो एक बार अगर ये 1660 को अगर रत्ना मनी ब्रेक कर दे मेटल ऊपर की तरफ में, तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से आप 1800 तक के टारगेट रत्ना मनी में आते हुए देख सकते हैं। तो नज़र रखिएगा, अगर ये ऊपर ब्रेक करता है, 1660 को ब्रेक करता है, तो 1700 1750 तक के टारगेट बहुत अच्छे से मिल जाएंगे। सेल यानी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात कर ले, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 70 का, 70 को ब्रेक करेगा देन 75 तक का एक टारगेट दिखा सकता है। टाटा स्टील ये तो हीरो है ही, इसको मैंने positional call, swing trading call, portfolio stock सब में दिया। देखिए वहाँ से 730 तक का इसने हाई लगा दिया, यहाँ से 300 से बाय करवा के वो देखिए 730 तक चला है, 400 पॉइंट की रैली दिखाया स्टॉक्स ने। अब वही रैली हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 650 का, 650 से देखिए ये बार बार बाउंस कर जाता है। अगर इसके ऊपर नीचे 650 ऊपर 732 इसके रेंज में रहेगा, ट्रेड नहीं होगा। 730 35 को दोबारा ब्रेक करेगा, ऊपर साइड में 750 से 775 तक का टारगेट देगा टाटा स्टील। वेलस्पन कॉर्प को देख लेते हैं। वेलस्पन कॉर्प एक छोटा सा स्टॉक है, मूवमेंट खास करता नहीं है, लेकिन फिर भी है धीरे धीरे चलने वाला स्टॉक है। तो 140 के ऊपर निकलने के बाद 150 टू 155 तक के टारगेट आपको दिखा सकता है वेलस्पन कॉर्प। तो दोस्तों ये था निफ्टी के फार्मा, आईटी और मेटल स्टॉक्स पे मेरा अपना व्यू। अगर वीडियो और एनालिसिस पसंद आता है तो लाइक और फीडबैक जरूर दीजिए दोस्तों। साथ ही टेलीग्राम चैनल को लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।